हेलो फ्रेंड्स, मैं आपसे आज के इस वीडियो में बात करूंगा YouTube के बारे में। आप कैसे YouTube पर आ सकते हैं और आपके पास जिस भी तरीके का स्किल है वो लोगों के सामने ला सकते हैं, क्योंकि YouTube के पास वाइड वैरायटी ऑफ ऑडियंस और जिस भी तरीके का आपके पास स्किल है उसके लिए YouTube पर ऑडियंस अवेलेबल है। और मैं आपसे ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि गूगल के बाद YouTube पर ही सबसे ज़्यादा किसी भी चीज़ को सर्च किया जाता है। तो आज मैं आपसे अपने पांच रीज़न शेयर करूंगा क्यों मैंने YouTube पर वीडियोज़ बनाना स्टार्ट किया। पहला रीज़न, पर्सनल डेवलपमेंट। दोस्तों, क्योंकि YouTube पर वीडियो बनाने से पहले आपको कैमरे के सामने बात करना आना चाहिए, क्योंकि हम अक्सर किसी इंसान से बात कर रहे होते हैं जो कि हमारे जवाब का रिप्लाई भी दे रहा होता है, तो हमारे लिए वो ईजी होता है। लेकिन जब आप कैमरे के सामने बात कर रहे होते हैं तो वो कोई भी रिप्लाई नहीं देता और इस वजह से कैमरा के सामने बोलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और आप अगर इस स्किल को सीख पा रहे हैं तो ये अपने आप में एक अचीवमेंट है। YouTube पर वीडियो बनाने से पहले आपको सही तरीके से बोलना आना चाहिए और आप जिस तरीके से वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं आप इस चीज़ को और ज़्यादा दिन ब दिन इम्प्रूव करते जाते हैं। और हम सबको पता है, आप किसी भी सेक्टर में जाएं, आपके पास अगर कम्युनिकेशन स्किल नहीं है तो आप कहीं पे भी ग्रो नहीं कर सकते। मेरा दूसरा रीज़न है अपने पोटेंशियल को जानना। अक्सर हम तीन से चार लोगों के बीच अगर कोई बड़ा भी काम करते हैं तो आपको वो एप्रिसिएशन नहीं मिल पाएगा जो आपके YouTube से मिल सकता है। YouTube पर आप वीडियो बना के आप अपने पोटेंशियल को जान सकते हैं कि आप कितना सीख सकते हैं, आपके अंदर सीखने की क्षमता क्या है। तो ये सीखने सिखाने की जर्नी को जब तक आप आगे बढ़ाते रहेंगे आप अपने आप को रोज एक नई तरीके का महसूस करेंगे। मेरा तीसरा रीजन नेटवर्क डेवलपमेंट, क्योंकि YouTube एक सोशल नेटवर्किंग साइट है तो ये आपको लोगों से जोड़ता है और आप अगर लोगों से जुड़ते हैं तो आप उनके एक्सपीरियंस से सीख ले सकते हैं और आप अपने एक्सपीरियंस को दूसरे को बता सकते हैं। आप जब YouTube community से मिलते हैं तो YouTube में बहुत सारे क्रिएटर ऐसे हैं जो बहुत कुछ पढ़ लिख कर YouTube में आए हुए हैं। YouTube आपको उनसे जोड़ता है ताकि आप उनसे कुछ सीख सकें और आपने जो अपने जीवन में सीख रखा है वो दूसरों के सामने शेयर कर सकें। Fourth reason, self dependent. YouTube आपको एक समय के बाद सेल्फ डिपेंडेंट बनाता है, क्योंकि जब आपका चैनल मोनेटाइज होता है तो YouTube आपको पे करना स्टार्ट करता है। आप जो भी वीडियोस बनाते हैं उसके लिए YouTube आपको पैसे देता है और YouTube एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके पास काफी पैसा है। आप अगर YouTube पर अच्छे वीडियोस बनाते हैं तो आप उसके लिए अच्छे पे किए जाओगे। आप YouTube के साथ साथ चाहे तो नौकरी भी कर सकते हैं और ये जो एक्स्ट्रा पैसा आपको YouTube से मिलेगा आप उसको अपने एक अच्छे लाइफस्टाइल जीने के लिए यूज कर सकते हैं। Fifth reason, money. आप अपने लाइफ में कोई भी काम करते हैं तो उसका आखिरी मोटिव यही होता है कि आप उससे कुछ पैसे कमा सकें, क्योंकि पैसा हर चीज़ की ज़रूरत को पूरा करता है। इसलिए YouTube के वीडियो बनाने का भी आखिरी मोटिव लोगों का पैसा कमाना ही होता है और मेरा भी मोटिव पैसा कमाना ही है। हाँ, अभी मैं छोटा यूट्यूबर हूँ, मेरा चैनल अभी मोनेटाइज नहीं हो पाया है, पर मैं एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू कमा लेता हूँ। और भी YouTube पर बहुत सारे ऐसे सोर्स हैं जिससे आप पैसे कमा सकते हैं। आप ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ आप YouTube पर जो YouTube आपको पैसे दे सिर्फ आप उससे कमाते हैं, और YouTube आपको इतना तो पैसा दे ही देता है जिससे आप अपनी एक अच्छी लाइफस्टाइल जी सकें।
इन सभी रीजंस को हटा भी दें तो भी यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें कि आप अपने स्किल्स को दूसरों के सामने ला सकते हैं। अच्छा डांस करते हैं या फिर आप अच्छे टीचर हैं या फिर आप किसी को कुछ अच्छा समझा सकते हैं या फिर आपके पास सिंगिंग एबिलिटी, आप, आपके पास जिस भी तरीके का स्किल है आप वो लोगों के सामने ला सकते हैं। और अगर आप अपने काम में अच्छे हैं तो आपका यूट्यूब चैनल ग्रो भी होगा और आप उससे पैसे भी कमाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आप भी अगर यूट्यूब पर चैनल बनाने की सोच रहे हैं तो आप इस बारे में और ज़्यादा क्लियर हो सकेंगे। जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियोज़ लाता रहूँ।